दसंबर के हिंदी क्लास में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज हम लोग लखनवी अंदाज शीर्षक पाठ पढ़ेंगे। सुप्रसिद्ध साहित्यकार जसपाल का जन्म 1903 ईस्वी में पंजाब के फिरोजपुर छावनी में हुआ था। इन्होंने प्रारंभिक शिक्षा कांगड़ा में और उच्च शिक्षा लाहौर में हासिल की थी। वहीं पर लाहौर में ही इनकी मुलाकात सरदार भगत सिंह और सुखदेव से हुई थी और ये उनके सानिध्य सानिध्य से स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ गए। ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजरे की उड़ान, वादुलिया, फूलों का कुर्ता यशपाल के प्रमुख कहानी संग्रह हैं। झूठा सच, पार्टी कॉमरेड, दादा कॉमरेड, अमिता, दिव्या, मेरी तेरी उसकी बात उनके प्रमुख उपन्यास हैं। लखनवी अंदाज एक व्यंग्यात्मक रचना है जिसमें स्पष्ट किया गया है कि बिना कथ्य के कहानी नहीं रची जा सकती। कहानी के लिए विचार, घटना और पात्र का होना आवश्यक आवश्यक होता है। यदि कहानीकार बिना कथ्य के कथा लिख भी दे तो उसकी रचनागत तुष्टि उस लखनवी अंदाज जैस, जैसी है जो खीरे को खाने के बजाय उसे सूंघ कर गंध और स्वाद की कल्पना मात्र से पेट भर जाने की सूचना ऊँची डकार द्वारा देता है। जीवन के असली रूप को छोड़कर बनावटी जीवन शैली अपनाना वास्तविकता से दूर भागना है। लेखक रेल यात्रा के क्रम में भीड़ भाड़ से बचने के लिए एकांत में अपनी रच, नई रचना के संबंध में सोचने और प्राकृतिक दृश्यों का अवलोकन करने के उद्देश्य से महँगे दाम का सेकंड क्लास का टिकट ले लिया और दौड़ते हुए एक डिब्बे को खाली डब्बा समझकर चढ़ गया। पर डब्बा खाली नहीं था। एक बर्थ पर लखनवी नस्ल के एक भद्र व्यक्ति पलथी मारकर बैठे थे और उनके सामने दो ताजे खीरे तौलिए पर रखे थे। अचानक लेखक के डिब्बे में प्रवेश करने से उनकी आँखों में एकांत चिंतन में बाधा का असंतोष दिखाई दिया। लेखक को लगा कि वे भी किसी विषय पर चिंतन कर रहे हैं या खीरे जैसी साधारण वस्तु का शौक रखते देख संकोच अनुभव कर रहे हैं। फलतः उस नवाब साहब ने संगति के लिए उत्साह नहीं दिखाया। लेखक भी आत्मसम्मान में अपनी आँखें चुराकर खिड़की इधर उधर खिड़की से इधर उधर देखने लगे। लेखक यात्रा के क्रम में अकेले बैठे बैठे नवाब साहब के संबंध में चिंतन कर रहे थे। इस क्रम में वे इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि संभवतः नवाब साहब को लग रहा है कि शहर का कोई व्यक्ति उन्हें इस प्रकार मंझले दर्जे में सफ़र करते हुए या खीरा जैसे साधारण साधारण पदार्थ का भोग करते हुए देख लिया। इसी शर्म से वे आहत थे।
कुछ पल पश्चात नवाब साहब ने लेखक का अभिवादन किया और उन्हें खीरा खाने के लिए आमंत्रित किया। लेखक को नवाब साहब का अचानक ये भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा। उन्होंने अनुभव किया कि नवाब साहब संभवतः शराफत बनाए रखने के लिए ऐसा कर रहे हैं। फलतः लेखक ने धन्यवाद दिया और कहा, आप ही फरमाइए। नवाब साहब ने क्षण भर के लिए खिड़की से बाहर देखा, तत्पश्चात खीरों को पानी से धोया, तौलिए से पोछा, चाकू से उसके ऊपरी सिरे को काटकर झाग निकाला, इत्मीनान से उसे छीलकर फाँके बनाकर उसे तौलिए पर रखकर उस पर जीरा मिला नमक और पिसी हुई लाल लाल मिर्च का चूर्ण छिड़क दिया। ऐसा करते समय उनके मुख में पानी भर आया। नवाब साहब ने फिर एक बार लेखक से खीरे के लिए पूछा, पर आत्मसम्मान के निर्वहन के लिए लेखक ने खाने की अनिच्छा ज़ाहिर की और उन कहा कि उनका आमाशय जरा कमज़ोर है, जनाब आप ही शौक फरमाइए। नवाब साहब ने तृष्णा भरी आँखों से खीरा के फाँकों को देखा, फिर उन्होंने खिड़की से बाहर बाहर देखकर गहरी सांस ली। खीरे की फाँक उठाकर नाक तक ले गए, उसे सूंघा, स्वाद के आनंद के कारण उनकी पलकें बंद हो गई। मुँह में भर आए पानी का घूंट गले से नीचे उतारा और फिर फाँक को आहिस्ते से खिड़की से बाहर फेंक दिया। उन्होंने सभी फाँकों के साथ, उन्होंने खीरे के सभी फाँकों के साथ ऐसा ही किया। फिर तौलिए से हाथ और मुँह पोंछकर गर्व से लेखक की तरफ़ देखा, मानो कह रहे हों, यह खानदानी रईसों का तरीका है। नाना साहब खीरा, नवाब साहब खीरा खाने की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। लेखक सोच में पड़ गया, क्या यही है खानदानी शिष्टता, स्वच्छता और कोमलता? लेखक सोच रहे थे कि खीरा की सुगंध और स्वाद की कल्पना से संतुष्ट होने का यह तरीका सूक्ष्म, बढ़िया और अमूर्त तरीका तो ज़रूर है, लेकिन इससे पेट नहीं भरा जा सकता, इससे पेट की तृप्ति नहीं हो सकती। नवाब साहब के पेट से डकार का शब्द सुनाई दिया। नवाब साहब ने कहा, खीरा स्वादिष्ट तो होता है, पर आसानी से पचता नहीं है, यह आमाशय पर बोझ डालता है। इस घटनाक्रम से लेखक के ज्ञान चक्षु खुल गए। उन्होंने जाना कि जब सुगंध और स्वाद स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने की डकार आ सकती है तो बिना विचार, बिना घटना और बिना पात्रों के भी लेखक की इच्छा मात्र से नई कहानी, नई रचना क्यों नहीं बन सकती। धन्यवाद। आज की क्लास में बस इतना ही।